सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है। आज ये वीडियो अपडेट में लेके आया हूँ West Bengal board class 12 के हिंदी सब्जेक्ट का। तो वेस्ट बंगाल बोर्ड एग्जाम 2022 जो होने जा रहा है, हिंदी सब्जेक्ट के लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट लेसन और उसका आप लोग का MCQ question, SAQ question, long question होगा, उसका डिस्कशन अपने वीडियो के द्वारा करवा रहा हूँ। तो आप लोग हमारे चैनल को जरूर देखें, हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो आज के इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे हिंदी का एक इंपॉर्टेंट पोएम है, हो गई है पीर पर्वत सी। हो गई है पीर पर्वत सी, इसका डिस्कशन आप लोगों के लिए करूंगा। और सबसे पहले मैं लेखक परिचय पढ़ूंगा, उसके बाद एक एक करके हर एक लाइन का पोएम पढ़ूंगा और उसका सारा का अर्थ बताऊंगा। उसके बाद आप लोगों को Mcq, SAQ और लॉन्ग क्वेश्चन क्या इस लेसन से इंपॉर्टेंट होगा वो आप लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा बोर्ड एग्जाम के लिए। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो हो गई है पीर पर्वत सी, इस कविता को लिखा है Dusyantkumar जी ने। Dusyantkumar जी ने लिखा है। तो आइए जानते हैं कवि परिचय, इनके कविता के परिचय के बारे में। यानी सबसे पहले किसी भी कविता पढ़ें, कोई भी कहानी पढ़ें, निबंध पढ़ें, आप लोग जो भी पढ़ें, एकांकी पढ़ें, सबसे पहले आप लोगों को लेखक परिचय पढ़ना, कवि का परिचय पढ़ना जरूर जरूरी है, क्योंकि इसमें से भी आप लोगों का एक या दो Mcq क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो देख सकते हैं कि Dusyantkumar जी ने हो गई है पीर पर्वत सी, ये कविता Dusyantkumar जी ने लिखी है। समकालीन नई कविता के लोकप्रिय कवि Dusyantkumar जी का जन्म 1 सितंबर 1933 ईस्वी को बिजनौर जिले के राजापुर नवादा में हुआ था। तो 1 सितंबर 1933 का इसका जन्म, इनका जन्म बिजनौर जिले के राजापुर नवादा में हुआ था। इन्होंने इलाहाबाद विश्वविद्यालय से एमए हिंदी यानी मास्टर ऑफ आर्ट्स की पढ़ाई एमए की थी, हिंदी विषय में की परीक्षा उत्तीर्ण की। इसके पश्चात दुष्यंत जी स्वतंत्र लेखन करने लगे। इन्होंने आकाशवाणी के विभिन्न केंद्रों में कार्यक्रम अधिकारी के रूप में कार्य किया। यह मध्य प्रदेश शासन के आदिम जाति के कल्याण विभाग में अनुसंधान अधिकारी के रूप में कार्यरत रहे। इनकी प्रमुख रचनाएं निम्नलिखित हैं: सूर्य का स्वागत, आवाज़ों के घेरे, जलते हुए वन का वसंत इनके प्रमुख काव्य संग्रह हैं। साये में धूप इनका गजल संग्रह है। एक कंठ विषपाई उनका काव्य नाटक है। इसके अतिरिक्त उन्होंने कई उपन्यासों को भी की भी रचना किया है। दुष्यंत जी नई कविता के उन कवियों में से हैं जो तार सप्तकों के माध्यम से कविता के क्षेत्र में अवतरित नहीं हुए। इनका काव्य भारतीय जनता की आशा, निराशा, हर्ष विषाद आदि को अभिव्यक्त करता है। राजनीतिक दुर्व्यवस्था से उत्पन्न सामाजिक विसंगतियों, खोखले सिद्धांतों और दिन प्रतिदिन कठिन होते जा रहे जीवन यापन की समस्याओं से उत्पन्न हताश की अभिव्यक्ति इनके काव्य में हुई है।
इनकी कविताओं में व्यंग और आक्रोश का मिला जुला स्वर दिखाई पड़ता है, जिसका कारण स्व स्वातंत्र्योत्तर राजनीतिक दुर्व्यवस्था को माना जा सकता है। इनकी मृत्यु 30 दिसंबर 1975 को हृदयघात से हुई। यानी Dusyantkumar जी जो है भारत की स्वतंत्रता के बाद भारत की जो राजनीतिक स्थिति, दुर्व्यवस्था जो रही है, उसी के विषय में ज़्यादातर इन्होंने अपनी कविताओं में लिखा है। तो आइए आज की स्टार्ट करते हैं ये कविता। ये कविता मात्र आप लोग देख सकते हैं केवल 10 लाइनों की कविता है। आप कविता जो है केवल 10 लाइनों की है। तो कविता स्टार्ट करते हैं। हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। आज यह दीवार पर्दों की तरह हिलने लगी, शर्त लेकिन थी कि ये बुनियाद हिलनी चाहिए। हर सड़क पर, हर गली में, हर नगर, हर गांव में हाथ लहराते हुए हर लाश चलनी चाहिए। सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, मेरी कोशिश है कि यह सूरत बदलनी चाहिए। मेरे सीने में नहीं तो तेरे सीने में सही, हो कहीं भी आग मगर जलनी चाहिए। तो ये कविता मात्र 10 लाइनों की है। इस कविता का मुख्य उद्देश्य दुष्यंत जी का ये रहा है, Dusyantkumar जी ने इस कविता के माध्यम से हमें यह बताना चाहा है कि भारत में आज़ादी के समय जो भी समस्याएं थी, भारत जब आज़ाद नहीं हुआ था उस समय भारत में जो छोटी-छोटी समस्याएं थी वो समस्याएं आज बढ़ गई है और वो एक पीर से पर्वत बन गई है। यानी कि छोटे से जो है आकार की जो समस्याएं आज बहुत बड़ी पर्वत सी रूप धारण कर ली है। आज पूरे भारत में भ्रष्टाचार, गरीबी, घुसखोरी, ये सब जो समस्याएं हैं वो आज भी भारत में बनी हुई है। तो ये सब भ्रष्टाचार के खिलाफ जो राजनीतिक जो दुर्व्यवस्था भारत में है, राजनीतिक जो भी पार्टियां होती हैं भारत की दुर्दशा को आज तक अभी तक जो है बिगाड़ के रखी हुई है। छोटी सी समस्याओं को काफ़ी बढ़ा दी है। गरीबी, बेरोजगारी, भूखमरी, साथ ही साथ जो भारत में भ्रष्टाचार, घुसखोरी है, ये काफ़ी बड़ा रूप ले लिया है। तो इसे ही इसे ही व्यंग करते हुए, इसका ही मजाक उड़ाते हुए अपना आक्रोश प्रकट करते हैं और हर एक लोगों को कहते हैं कि हर सड़क से, हर गली से, हर नगर, हर गांव से लोगों को जो है इसके खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए। यह कविता उन्होंने सिर्फ हंगामा खड़ा करने के लिए नहीं लिखा है, उनकी कोशिश है कि हमारे देश का जो हालात है वो हालात जो है बदलना चाहिए। और लास्ट में इन्होंने कहा है, मेरे सीने में नहीं तो तेरे सीने में सही, हो कहीं भी आग लेकिन आग जलनी चाहिए। यानी उन्होंने कहा है चाहे देश का कोई भी नागरिक हो, चाहे Dusyantkumar जी हो या आप लोग जो कविता पढ़ रहे हैं वो हो, या कोई भी देश का हर एक नागरिक, तो उसके सीने में ये आग जलनी चाहिए, विरोध की आग, जो कि देश में ये भ्रष्टाचार, गरीबी, बेरोजगारी, घुसखोरी जो बढ़ रही है उसको जड़ से उखाड़ फेंकना और राजनीतिक व्यवस्था जो देश में आज खराब हो गई है इस हालात को सुधारना।
आज जो है लोग दिन प्रतिदिन गरीब होते जा रहे हैं, बेरोजगार होते जा रहे हैं, लोगों को काम नहीं मिल रहा है। चारों तरफ देश में ऐसा माहौल बना हुआ है, भ्रष्टाचार, घूसखोरी जो है देश में काफ़ी बढ़ चुकी है। तो इन सभी समस्याओं से उजागर करना, इन सभी समस्याओं को मिटाना ही सभी लोगों का संकल्प होना चाहिए और यह विरोध हर सड़क, हर गांव, हर गली के लोगों का होना चाहिए। यही इस कविता का मूल उद्देश्य है। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब और शेयर करेंगे। अगले वीडियो में मैं आप लोगों को नेक्स्ट पोएम बताऊंगा और साथ ही साथ आप लोगों के जितने भी इंपॉर्टेंट Mcq, SAQ और लॉन्ग क्वेश्चन है बोर्ड एग्जाम 2022 के लिए, वो भी प्रोवाइड कराऊंगा। धन्यवाद।